मित्रों मैं आज की इस महत्वपूर्ण बीसी में आप सब काहिर्दे से अविनन्दन करता हूँ उत्तर प्रदेश ही नहीं बलके देश के किसी भी राज्य के पहले पेपर लिस्ट बजट के लिए प्रदेश के बित्तो मंत्री स्री सुरेश खन्ना जी और उनकी पूरी टीम का मैं हिर्दे से विनन्दन करता हूँ मुझे प्रसंता है कि आज से हमारी काइबनेट भी एक काइबनेट हो गई है आज प्रातर कालिन सत्र में हमारा बजट पूर्व जो काइबनेट के बैठक आईजित हुई थी वह अभी ये काइबनेट थी और ये काइबनेट के साथ ही आज आपने पेपरलेस बजट को पहली बार देखा है मैं इसके लिए उन्हें बधाई देता हूँ और आप सब को भी आपने इस कानंद लिया होगा इसके लिए भी आप सब को मैं बधाई देता हूँ मित्रों एक लोग कल्यानकारी विकासोनमुक सर्व समावेसी बजट के लिए मैं बित्त मंत्री बित्त राज्यमंत्री सी संदीप सिंग प्रदेश की अपर मुख्य सचयों बित्त और बित्तायुक्त स्विमती राधा आईस सोहान ता बित्त विभाग कि उनकी पुरी टीम को रुदै से बधाई देता हूँ यह वजट सबका साथ सबका विकास ता सबके विश्वास कि उत्कृष्ट लोक्तांत्रिक भावना से प्रिपूर्ण प्रदेश के तेप्र धारने अमसर समावी विसी विकास के लिए मिल का पत्थर साबित होगा बेश्विक महामारी करोना के मध्य देश के सबसे बड़े राज्चे के लिए यह वजट एक नई आसा एक नई उर्जा और उत्तर प्रदेश की नई संभावनाओं को उडान देने का एक मात्यम बनेगा खास तोर पर हर घर को नल, हर घर को बिजली, हर गाओं में सडक और हर गाओं को डिश्टल बनाने के संकल्प के साथ ही हर खेट को पानी और हर हाथ को काम देने का संकल्प इस बजट में नहीं थै यह बजट प्रदेश के गाओं, गरीब, किसान, नौजवान, महलाएं और समाज के प्रतेक तपके का प्रतनिजित्वा करने वाला यह बजट है, आत्म निर्फर उत्तर प्रदेश की भावना के अनुरूप यह बजट है, इसमें रोजगार की विवस्था, सभी वर्गों के उत्थान का इरादा, बंचितों, सोशितों, युम युवाओं के सुन्दर भुश्य की रूप रेखा और उत्तर प्रदेश के नौ निर्मान की संग्रशना भी इस वजट में निहित है, मैं इस सांदार वजट के लिए वित्तमंत्री जी को और अपरमुख्य सचिव पित्त और वित्तायुप्त जी को हिर्दै से बधाई देता हूं, प्रदेश वासियों को इतने सांदार वज बजट के लिए अपनी सुक्कामनाई भी देता हूं, पजट से जुड़ी हुई जो कुछ महत्तुपूर्ण बाते हैं उनमें, हम सर जानते हैं कि बजट काकार इस बार पांच लाग पचास हजार, दोसो सत्तर दसमलब सात आठ करोड उपे का है, जो वर्स दोहजार बीस इ के वजट से 37 करोड 410.06 करोड उपे यानि तीन दसमलब, साथ सुरी, साथ दसमलब तीन प्रिस्ट दिक है, अगर आप देखेंगे कि कोविड नाइंटीन के दोरान भी वित्तिय अनुसासन को बनाई रखते हुए, प्रदेश के इंफ्रास्टक्चर के डेबलमेंट के साथ साथ, लोग कल्यान की भावनाओं के साथ प्रतेक तबके के हीतों को इसके अंदर समाहित करते हुए, मैं तुकून कारिकरम कदम उठ थाए गए हैं और उसके तहट हम सब जानते हैं कि बिगत वर्स कोविड नाइंटीन के दोरान जिस प्रकार की स्तितियां थी, उन इस्तितियों में हम इस बारे में अच्छी तरह जानते हैं कि प्रदेश ही नहीं पूरी दुनिया नकेवाल आम जन जिवन कोविड नाइंट चेलनी पड़ी थी, उस दोरान भी जिस प्रकार का कारिक उस दोरान भी प्रदेश ने जिस संकल्प सक्ति के साथ आगे बढ़कर के कारिक या, आधनिया प्रदान मंत्री जी के मार्क दरसन में, हम जानते हैं कि हमारे राज़ुस्य की प्राप्तियों में जो हमारे लक्से उस लक्से के अन रूप उन प्राप्तियों को प्राप्त करने में हमें कुछ कटनाई हुई, उस सब के बाप जो धे, एफार बीम की जो सीमा भारत सरकार ने और रिजर्ब वेंग ने रखी है, फोर फाइंड फाइब प्रचसत का हम उसको फोर फाइंड बज़िजट करके हम लोगों ने आज का ये बजट प्रस्तुत किया है। बजट में मुख्य रूप से जिन चीजों की तरह आप देखेंगे कि बजट की अपने एक थीम होती है। उत्तर प्रदेश का ये बजट हम लोगों ने जब 2017-2018 में अपना बजट प्रस्तुत किया था। तब हम लोगों ने बजट प्रदेश के अन्नदाता खिसानों को समर्पित किया था। 2018-2019 का हमारा बजट प्रदेश के और दोगी की विकास को समर्पित था। 2019-2020 का हमारा बजट मात्रिश सक्ति को समर्पित था। और 2021 का हमारा बजट युवाओं प्रदेश के युवाओं के लिए और प्रदेश के इंफ्रस्टक्चर डिवलम्मेंट को समर्पित था। तो इस बार का ये बजट जिस पर फोकस किया गया है, यहां पर हम लोगों ने प्रदेश के समग्र और समावेसी विकास और प्रदेश के विभिन वर्पों के स्वाबलंबन के माध्यम से ससक्ति करण को आधार बना करके इस बजट को प्रस्तुत किया गया है। प्रदेश में इस ओव लिविंग को और आसान करने के लिए हर घर को जल, हर घर को बिजली, हर गाओं को सड़क और हर गाओं को डिजटल बनाने की प्रकरिया के साथ प्रदेश में समग्र विकास की एक रूप रिखा इस बजट के माध्यम से प्रारंब की गई है। खास तोर पर जब हम क्रिशी छेतर की ही बात करते हैं, मुख्यमंत्री क्रिशक, दुरगटना, कल्यान, योजना को इस्तार दिया गया है। इसमें अब तक किसान अच्छादी था, अब किसान के साथ साथ किसान के परिवार का कमाऊ सदस्य, बटाईदार, और अन्य लोगों को भी सामिल करते हुए, अगर दुरगटना से किसी ऐसे वेक्ति की मौत होती है, तो पांच लाक रुपे की सायता, इस बेमा योजना के मा अब तो होगी, बजट में इस बात की विवस्ता की गई है, साथी साथ, जो किसान परिवार, आयुसमान भारत से स्वास्ति बीमा से कवर नहीं प्राप्त किये हैं, उन्हें मुख्यमंत्री जन आरुक के योजना के इंतरगत पांच लाक रुपे की भी, निसुलक स्वास्त बीमा कावी कवर देने का प्रावधान हम लोगों ने इस बजट में इस बार किया है, मित्रों महलाओं की तिस से, एक कुछ नहीं योजना ये प्रारंब की गई है, आप सब जानते हैं मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना को ब्यापक आयाम मिला है, इस से पहले मुख प्रिये हुई है, जिसमें सवा लाग से धिक बालिकाओं की साधी ब्याओं की कारिकरम इस योजना के माध्यम से आगे बढ़े हैं, हमने इसकी रासी को 31,000 से बढ़ा कर, 35,000 से बढ़ा करके क्याउन हजार रुपी भी बिगत वर्स किया था, इस वर्स मुख्यमंत्री सक्स सुपोसन योजना, एक नई योजना उन छेतरों के लिए उन लोगों के लिए लाही जा रही है, छे मेहने से लेके पांच साल तक किसी भी बच्चे के लिए, जो कोपोसित है, उस बच्चे को सुपोसित करने के लिए, या जो बालिकाएं स्कूल नहीं जार पाती हैं, 11 से 14 साल तक की उन बालिकाओं के लिए जो एनिमिया से पीडित हैं उनके लिए भी इस वजट में एक प्रावधान किया गया है दूसरा एक बहुत अच्छी योजना महिला ससक्ति करण के दिस्ता में प्रारंब की जा रही है और यह है महिला सामर्थ योजना यह महिला सामर्थ योजना हम लोगोंने वर्स 2019 में जहांसी बुंदेल खंड में बलेनी मिल्क प्रावधिजर का वहां पे प्रारंब किया था भारस सरकार के सहयोग से अब आज सेरे करेंगे एक वर्स में इस योजना के साथ जुड़ीवी महिलाओं ने 46 करोड उपे का इनका टर्न ओबर था और दो करोड का नेट प्रॉफिट इस महला स्वेम से भी स्वमों को वहां पर प्राप्त हुआ था ऐसे नए स्वेम से भी स्वमों और इनके माध्यम से दुख्द छेत्र में एक नई करांति लाने के लिए प्रदेश ने महला सामर्थ योजना प्रदेश के अंदर हम लोगोंने अन्य तमाम योजनाओं के साथी युवाओं के लिए आप सब जानते हैं कि अभी हाली में हम लोगों ने प्रदेश के अंदर तमाम एक नए योजना यवाओं के लिए समर्भित की है औरुवा योजना है मुख्यमंत्री अभ्युदय योजना प्रदेश के युगाओं को प्रतियोगी परिक्साओं की तैयारी के लिए हम लोगोंने फिजिकल और वर्च्वल दो प्रकार की सुविधा के लिए अभी तक 18 कमिस्नरी हेट कौर्टर पे ये विवस्ता परारंब की है जो हमारी प्रसंद पंचिमी से क्लासे फिजिकली वर्च्वली प्रारंब भी हो चुकी है और उसके बहुत अच्छे परिणाम सामने आये हैं लगवग 10 लाग लोग अब तक उससे जोड़ रहे हैं वर्च्वली जोड़ रहे हैं फिजिकली अभी ये संख्या चुकी अस्थान और उसके लिए इंफ्रस्टक्चर किस्टिटी को देखते हुए इसमें हम लोग उसको क्रेट कर रहे हैं लेकिन फिर भी ये योजना प्रदेश के अंदर लोग परिये हुई है और अन्ने राज्यों में इसकी डिमांड हुई है हम लोगों ने एक बिवस्ता इसके साथ जोड़ी है इन प्रत्योगी परिक्साओं के लिए चाहे वह यूपी एससी का हो या प्रदेश के PCS का हो लेकिन साथ-साथ इसमें जो भी पातरता की सिर्णी में बच्चे आएंगे उनके लिए टैबलेट की विवस्ता भी हम लोगों ने इस योजना के अंतर का दात्रोषित किया है उन्हें एक एक टैबलेट भी उपलब्द कराएंगे क्योंकि जो बच्चे वर्चुली इस क्लास के साथ जुड़ेंगे उनके लिए टैबलेट आउस सेखर टैबलेट की विवस्ता का प्रावधान आज की इस वच्चट पर उनके लिए किया गया है इसके लावा परदेश के अंदर 18 कमिस्ट नरी हैं हमारे पास लखनो में देश का पहला सेनिक स्कूल है चार तीन अन्य सेनिक स्कूल निर्माना धीन है एक गोरकुर में प्रस्तावित है लेकिन इस सब के बाबजूद हमारे कुछ कमिस्ट नरी ऐसे हैं 18 कमिस्टनरी है और 18 कमिस्टनरी में से जो कमिस्टनरी सेस बची है जिन में कोई सेनिक स्कूल नहीं उसमें एक-एक सेनिक स्कूल को भी हम लोगोंने आद प्रस्तावित किया है कि एक-एक सेनिक स्कूल उस कमिस्टनरी के अंदर किसी एक जनपद में अस्तापित करने की कारियोशना हम इसके साथ मनाएंगे संस्कृत पढ़ने वाले बच्चों के लिए उनके लिए सबसे बड़ी समस्या होती है कि उनकी लॉजिंग और फूटिंग की विवस्ता नहीं उपाती है जिससे बिद्यालेयों में भी उपस्तिती नहीं रहती है और साथ साथ स्वाई पूप से बच्चे नहीं आपाते हैं तो बिद्यालेयों में भी उपस्तिती कम रहती है और उन बच्चों के सामने भी अब हम लोग ने एक विवस्ता प्रारम की है वजट में प्रावधान कर दिया गया कि जिन आश्रमों में सुविधा होगी तो गुर्कुल पद्दती से अगर वे लॉजिंग की विवस्ता करेंगे तो उनकी लॉजिंग और फोटिंग के लिए सरकार इसके लिए विवस्ता करेंगी और इसमें हम गुरुकुल पद्दति को पुनर्जीवित करने के लिए संस्कृत पाठ्ठकरम को और मजबूती से आगे वढ़ाने के उन बच्चों की लॉजिंग और फोटिंग की सुविधा के लिए सरकार इसमें सयोग करेगी और ये काड़िकरम आगे वढ़ेंगे प्रदेश के अंदर खेल कोट और खेल विकास और खेल कोट के लिए भी प्रोटसान के लिए प्रदेश सरकार ने बिवस्ता की है हम लोगों ने प्रदेश के अंदर पहले से हमारी युजना चली हर गाउं में खेल का मैदान होना चाहिए खेल के मैदान के साथ ओपन जिम की अस्थापना भी वहाँ पर हो जिससे बच्चों के अंदर अपने स्वास्ते की प्रतिक नई चामूरुकता पैदा हो सके ये कारे हम प्रारम कर रहे हैं प्रदेश के अंदर एक विवस्ता की जिस कमिस्टरी में कोई राज्य विश्विद्याले हमारा भी नहीं है तीन राज्य विश्विद्याले हमारे वर्तमान में प्रस्ता भी थें एक सहरनपुर में दूसरा अलिकड में तीसरा आजमगड में इसके लावा जिस कमिस्टनरी में कोई राज्य विश्विद्याले नहीं होगा वहाँ पर हम एक नए राज्य विश्विद्याले की अस्थापना वहाँ पर हम लोग करेंगे इस दिस से एक बड़ी गोशना भी इस बजट में की गई है इसके साथ ही प्रदेश के अंदर हमारे 69 जनपद ऐसे हैं जिन 69 जनपदों में कोई न कोई हमारा मेडिकल कॉलेज है गौर्मेंट का हो या प्राइबिट छेतर का मेडिकल कॉलेज वहाँ पर है और बेतरी स्वास्ते के सुप्धा वहाँ पर उपलब्द होती है जिन छेतरों मेडिकल कोई मेडिकल संस्थान है मेडिकल कॉलेज नहीं जिन जनपदों में ऐसे 16 जनपद हैं उन 16 जनपदों में भी पीपी मोड में हम लोग नए मेडिकल कॉलेज अस्थापना के लिए स्योग करेंगे इसकी पॉलसी हमारी तैयार हो चुकी है और बजट में इसकी गोश हम लोगोंने करोना काल खंड में इस बात को देखा होगा कि प्रदेश के अंदर संगठित और असंगठित छेतर के सर्मिकों के सामने किस परकार की समस्याईं खड़ी होती है करोना जैसी महमारी के दोरान सारी विवस्ता स्तव्यस्त सी हो गई और बड़े पैमाने पर लोगोंने प्लाइन का रास्ता अपनाना प्रारंब किया था उस समय हम लोगोंने थिरिमे रासन वरन पोशन भत्ता और उनके आवागमन की विवस्ता को सुनिश्चित करने का कारे किया था इस बार हम लोगों ने बिवस्ता की है कि संगठित और असंगठित छेतर के संगठित छेतर के मजदूरों को लो हम स्रम विभाग की योजनाओं से उन्हें अच्छा दित करते हैं जिनके लिए हम लोगों ने बिगत वर्स 18 अटल आवास्य विद्याल है उनके बच्चों के लिए प्रारंब करने की कारवाई प्रारंब किये है वर्तमान में उनके पे कारवाई तीजी से चल लई है जिसमें हम उन सभी बच्चों को जिनके रजिश्टर सर्मिक है उनके बच्चों को ला करके च्छे से बारवीन तक की और आउस सिक्ता पड़ेगी उससे आगे की भी विवस्ताम करेंगे धेर सारी योजना हैं उनके लिए हम पहले से चला रहे हैं स्रम विभाग के द्वारा ही उन्हें हम नकेवल उन लोगों को वहां पे हम लोगों ने पहले से ही स्वास्ते बीमा की बल्कि सामाजिक सुरक्सा की गारंटी भी वहां पर उपलब्द कराई है पहली बार असंगटी छेत्र के उन मजदूरों के लिए जिनकी संख्या अगर अकिले प्रदेश के अंदर ही हम देखेंगे लगबग एक करोड से अधिक है चालीस लाग प्रवासी कामगार और सर्मिक तो क्योल प्रदेश में ही आये थी करोना कालखंड में इसके लाबा अगरिकल्चर के छेत्र में काम करने वाले ठेला, खोमचा, रेड़ी लगाने वाले, पल्लेदार, कुली ये जितने भी हैं ये असंगटी छेत्र के वे लोग हैं जिनका कोई पुरुसा हल नहीं प्रदेश सरकार ने एक व्योस्ता की है कि असंगटी छेत्र के हर ब्यक्ति को हम लोग उसका रेजिस्टेशन, उनका रेजिस्टेशन की कारवाई करने जा रहे हैं और उन सभी को दो लाख रुपे की सामाजिक सुरक्सा की गारंटी प्रदेश सरकार उन्हें उपलब्द कराएगी और साथ साथ प्रदेश के अंदर हम लोग असंगटी छेत्र के प्रतेएक व्यक्ति को जो असंगटी छेत्र का मजदूर है उसे पाँच लाख रुपे की स्वास्ते बीमा की भी कवर मुख्यमंत्री जनारुग योजना के अंतरगत हम उन्हें देने जा रहे हैं ये बड़ी योजनाएं इस छेत्र में उन लोगों के लिए प्लब्द कराई जा रही हैं जो लोग अब तक इन सभी योजनाओं से बंचित थे और एक परकार से अब विवस्तित से और खाना वदोस्य उनकी जीवन से था उसको विवस्तित बनाने के लिए लगबग एक करो आसरे स्थलों के लिए आप सब जानते हैं कि लगबग प्रदेश के अंदर अब तक हम लोग प्रदेश के अंदर साड़े पांच लाग से थी गोवन्स हमारे पास सरकार के द्वारा संचालित निराशित गोवासरे स्थलों में उनकी विवस्ता और उनकी सुरक्सा की जा र वोगोन किसान परिवारों को दिया जिसमें हम 900 रुपे ठर्जय किसान परिवार को प्लब्द कराते हैं लेकिन सरकार ने तैय किया है हर नाय पंचाए-दस्तर पर भी एक दरसित गोवासरे स्थलों की विवस्ता धन्रासी की विवस्ता की गई है जिसको हम अस्थानी एंचियो की माद्दियम से इसको संचालित करने का कारे करवाएंगे इंफरस्टक्चर और वहां की जो लैंड होगी है सरकार की होगी और एंचियो की साथ मदद के मदद से हम इसको संचालित करने का कारे करेंगे इसके साथ ही नगरिय चेत्रों में भी हम इस प्रकार की योजना को संचालित करने का कारे करेंगे और ये कार्य आगे बढ़ने के साथ ही वारानसी में गोकुल ग्राम की तर्जपर प्रदेश के अंदर भी हर नया पंचाय दस्तर पर फिर बाद में गोकुल ग्राम की रूप में तर्जपर तर्जपर इसको आगे बढ़ाने की एक प्रहत कार्योजना को हम आगे बढ़ा रहे है और निराजसित गोवंस की नसल सुधार की दिसा में भी एक नई कार्योजना की गोष्णा जहां पर की गई है खुर्पका और मुपका जैसी बिमारियों से मुक्ति का एक अभ्यान प्रदेश के अंदर युद्धस्तर पर चला है टीका करण की कारवाई लगवकम पूर्ण हो और भले जीएस्टी देता हो या नदेता हो यह बात कव इसे है लेकिन रेजटेशन के साथ साथ उन लोगों का रिटन भरने की ट्रेनिंग देने और दस लाख रुपे तक की कोई दुरगटना उनके साथ होती है उस ब्यापारी के साथ कोई कैजवर्टी होती तो उसके परिबार को दस लाख रुपे की एक कवर प्रदेश ने इसमें उपलब्द करवाने की कारे किया और प्रदेश ने इसमें काफी बड़ा कारिय इस दिसामें प्रारम किया है यह एक बड़ा कारिय प्रदेश के अंदर आगे बढ़ने का बढ़नाने के लिए किया जा रहा है प्रदेश के अंदर उन छेत्रों में जो दूर दराज के छेत्र हैं वहाँ पे टेली मेडिसिन के लिए और टेली कंसल्टेशन के लिए भी प्रयाप्त ब्यवस्ता बजट में इस बार की गई है और इस ब्यवस्ता के माध्यम से हम लोग काभी बड़े अस्तर पर प्रते एक नागरिक तक बेहतर स्वास्ते की सुप्धा अपलब्द कराने में हमें मदद मिलेगी कुछ नई चीजें जो वास्तों में यहाँ पर अपलब्द हो सकती हैं लखनों में हम लोगोंने एक एक और कि तरश पर नेशनल इंस्ट्यूट ऑव ऐरो जी पुने जो भारत सरकार का संस्थान है और किसी भी प्रकार के वाइरस के समय से पैचान करने और फिर उस वाइरस के खिलाब उस प्रकार के वैक्सीन को विक्सित करने की सामें कारे क्यादा सके इसके लिए एक उस प्रकार का संस्थान प्रदेश सरकार ने अपने अस्तर पर यहां पर बनाने की एक कारियोजना को बजट में दिया है जिसमें KGMU, CDRI, EKTU मिलकर की उस प्रकार का एक संस्थान लखनों में बनाएंगे जिससे आने वाले समय में COVID-19 जैसा कोई अगर वाइरस प्रदेश में किसी भी प्रकार का या उत्तर भारत में कहीं भी उसका इटेक होता है तो समय से हम उसकी पैचान कर सकेंगे और उस दिस से फिर वैक्सीन के निर्माण में भी सायक हो सकेगा इसके लिए एक बड़ा कारे यहां पर प्रारंब किया जा रहा है इसके साथ ही प्रदेश के अंदर हम लोगों ने प्रदेश के अंदर चाईवाह अटल आव या पूर प्रधानमंत्री सरदेव अटल बहरी बाचपीजी के नाम पर चिकिसा विश्योवित द्याले की स्थापना को हो या प्रदेश के आयूस बिश्विद्याले का है प्रदेश के अंदर एक नए, हम लोगोंने यहाँ पे विदिविश्विद्याले का नौई नुस्ती प्रियागराज में बनाने की कारवाई को भी हम लोगोंने इस बजट का हिस्सा बनाया है तो साथी साथ केजीम्यू में इंस्ट्यूट आप वायरलॉजी एंट इंफेसेज डिजीज के साथी एक SGPCI के लिए भी एक डाइवटी रेटनोपेथी की एक नई कोशना इस बजट में की गई है जो स्वास्ते छित्र में एक उच्चस्तरी बहतरीन सुविधा यहां पर उ काफी मदद करेगा कि मित्रों जल्जीवन मिशन हर घर नलत पहुंचाने की योजना जल्जीवन मिशन प्रारंब होने के समय उत्तर प्रदेश का अच्छादन दो भीजती से कम था और आज इसको हम तेजी से आगे बढ़ा रहे हैं और इसलिए ब्यापक कार्यूशना हमार को ने पूर्वी उत्तर प्रदेश में आधनिये प्रधान मंत्री जी के मार्क दर्शन में उनकी प्रिणा से इनसे फ्लाइटिस की समस्या का समाधान करने में काफी बड़ी मदद हमें मिली है कि इसमें हमारे दो आधार थे एक था सवच भारत अभ्यान हर परिवार के पास की इस नंबतों में प्रधिवर्श से कि एक सोचाले उक्द कराना और दूसरा था सुद्वे जल के आपूर्थ आरो तीस जन्पदों में Πरतिवर्ष से बारह सो छिन बच्चों की मौत होती ती एक सो पंद एक से पंद्रह होलए तक ये बच्चों की लगभा बारह से पंद चतर फीजती नियंतन करने और मौत पर पिच्यानवे फीजती तक नियंतन करने में हमें सफलता प्राप्त हुई है एक बड़ी सफलता इसमें प्राप्त हुई है और अब उसी दिसा में नए प्रयास प्रारंब करने के लिए हर घर नल की इस योजना को भी हम जिससे चेत्र हो बिंद का चेत्र हो आर्सनीक फ्लोराइड या खारा पानी की समस्या से जो चेत्र जूज रहे हैं या जहां पर अन्य समस्या हैं उन सभी को ग्रामिन और सहरी दोनों के लिए लगबाग सत्रह हजार करोड उपे की बड़ी विवस्ता बजट में की गई है जिससे हरे एक ब्यक्तिको सुद्व पेजल की आपूरती हम कर सकेंगे और केवल योजना लागवी नहीं हो ना बलकि इस योजना को संस्टेनेबल बनाने के लिए जो इस योजना के साथ जुड़ेगा उसको दस वर्सों तक उस योजना की देखभाल करने की भी जिम्यदारी लेनी है ये इसके साथ जोड़ा जा रहा है इसलिए एक बड़ा कार्य इसमें ग्रामिन और सहरी छेत्रों के साथ इसको जोडने का प्रियास प्रारंब किया गया है प्रदेश में नगरी चेत्रों का दायरा बढ़ा है पहले हमारे पास कुल 653 नगर निकाय थे आज बढ़ करके इन नस्तर में सुधार करने के लिए दौस इसमार्ट सिटी भारत सरकार निकोसित की थी राज्य सरकार के साथ मिलकर कि तो साथ अन्य नगर निगम थे उन्हें राज्य सरकार अपने खरचे पर स्मार्ट सिटी की रूप में डेवलप करने जारी और राज्य सरकार के खरचे पर उनका यहां पर विस्तारक अग्रुस चर्ट के बिक्सित करने के एक चारे योजना प्रदेश सरकार ने यहां पर प्रारम्ब की है इसके साथ vlogs 60 साहर हमारे ऐसे हैं जो अम्प्रित योजना से आचादी थें वहाँ पे पेजल के साथ साथ सिवर आदी की विवस्था के वढ़ाने के साथ ही ग्रामिन और सहरी छेत्रों में आवास की सुविधा अपलब्द कराने है और सेश अन्य लोगों के लिए एफर्टेवल हाॉसिंग की स्कीम जिनके पास अपने स्वेम की लेंड नहीं लेकिन व नहीं है प्रदेश के अंदर हम लोगों ने ओद्योगिक विकास के छेत्र में इस और डूइंग बिसनेस में उत्तरप्रदेश की रैंकिंग में जो सुधार हुआ है देश ने भी दुनिया ने भी उसको सरा है 2016 में उत्तरप्रदेश 14 अस्तान पर था 2017 में में हैं जिससे देश के अंदर सबसे अच्छे गंदव्य की रूप में प्रदेश बना है इस दोरान आपने देखा होगा देश कोरोना काल खंड के दोरान जब हर जगे अभीवस्ता थी लोग अपने को निस्त्रमाल पा रहे थे तब हम कोरोना परवंदन की बेहतरी नुधान भी प्रस्तुत कर रहे थी इतने बड़े प्रदेश में लेकिन साथ-साथ हम लोगों ने परदेश के अंदर बहुत सारे ऐसे उधानभी प्रस्तुत किये जिसमें देश का पहला डिस्प्ले यूनिट उत्तरप्रतेश में आया है और यह चीन से आया है निवेश चीन से उत्तर प्रदेश में जिसमें लगवग 5,000 क्रूर रुपे का निवेश होने जा रहा है प्रदेश में डाटा सेंटर पार्क की स्थापना के लिए 6,000 क्रूर रुपे की ये कारे उसना क्रिया सील प्राव हो चुका है प्रदेश के अंदर ऐसे ही अभी आइक इसको यहां पर प्रारंब किया गया है यह इसलिए संभव हो पाया है क्योंकि हम लोगों ने इस फिर्ड में जो कारे किये हैं उसके मात्यम से इसमें काफी काफी इससे संभावना इससे आगे बढ़ी है प्रदेश के अंदर हम लोगों ने आप निवेश की संभावना को आ रवधान किया है कि प्रदेश का पहला फॉरेंसिक एक इंस्ट्यूट यहां पर हम लोग लोखनों में स्थापित करने जा रहे हैं इसके साथ ही यहां पर एक सेंटर ऑप एक्सिलेंस भारत सरकार की मदद से हम लोग यहां पर लोखनों में स्थापित करने जा रहे हैं प्रद इने वहाँ पर स्थापित करने के लिए भी हम लोगों ने बजट का प्रावधान किया तीजी से इस पर कारे चला है। प्रदेश में 2016 तक 16-17 तक केवल एक साइबर थाना था आज हम लोग हर जन्पद में साइबर थाना स्थापित करने की कारवाई को युद्दस्तर पर आगे बढ़ा चुके हैं ये प्रदेश को नए यानि समय के इन रूप हम लोग प्रदेश के अंदर अपराद और अपराध स्रिजन का एक बहुत ससक्त माध्यम है और इस ससक्त माध्यम का उप्योग भी प्रदेश ने किया है और वजट में इसका प्रवधान किया है कि प्रदेश में एक तो बंद पड़ी जो हमारी कताई और स्प्रिलिंग मिनी थी इनको हम फिर से पीपीपी मोड में चलाने और अन्य तरीके से इन के लिए हम लोगों ने कारे योजना के लिए बजट में इसका प्रवधान किया है प्रदेश साथी साथ प्रदेश के अंदर हम लोगों ने ओड़ी ओपी की योजना को जो देश के अंदर एक लोग प्रिये योजना बनी है इस योजना को की आउसेक्ता नहीं पड़ेगी आप जाएए अपना यूनिट लगाईए और एक हजार दिन के अंदर बाकी आप चारिक्ताओं को आप पूर्ण करिए ऐसा नहीं कि लाइसेंस के वहाओ में आप अपना कारे नहीं कर पा रहे हैं MSM को इससे हमने मुक्त करते थे और उसमें अन्य जो रिफॉर्म करने थे यह भी रिफॉर्म करने कौला उत्तर प्रदेश पहला राज्य और उस प्रदेशा में तेजी से विकास करने के साथ ही प्रदेश में जो भी इस चेतर में युवा कारे करना चाहता है ऐसे युवाओं ये कारे लगवग 80 फीज़दी पूर्ण होने जा रहा है। इसी प्रकार से बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे इस पर लगवग 50 फीज़दी का कारे हमारा हुण हो चुका है। गोरकपुर लिंक एक्सप्रेस्वे लगबग 25 फीज़ती से दिकारे हमारा यहां पर पीज़े के साथ आगे बढ़ चुका है बली आप लिंक एक्सप्रेस्वे इसकी कार्योजना को सरकार ने अपनी सैथांतिक मंजूरी दे दी है और अब हम एक नए एक्सप्रेस्वे के इसके साथ ही प्रदेस के अंदर जो अवसेस हमारी इंटर स्टेट तो इंटरनेस्टन कनेक्टिविटी है उसको फोर लेहल जोडने के लिए भी हमारे ब्रदेस के अंदर जिला मुख्यारियों को इसप्र योजना के माने से या फिर प्रदेश सरकार की ही किसी योजना के मात्यम से जोडने के लिए भी हम लोगों ने बजट में इसका प्रावधान किया है और हर गाउं डिश्टल होगा आपने देखा होगा हर गाउं में ग्राम सचवाले के निर्मान की कारवाई उतसतर पर प्रदेश के अंदर वर्तमान में चल लए है करोना काल प्राव सब्सक्राव का अर्यक्स अर्यक् का फिए मनसर्विस सेंटर बना करके और चाहिंस सेंटर में ही अंब गाउं कि है आये प्रवार्पक्त्र प्र commission प्र, जाती प्रमानपत्र ये गाउं में ही डिश्टली प्शूर्प्त होगा है इसके साथ ही हर गाउं में एक बैंकिंग क्रॉस्पॉंडेंट सकी गाउं की हर एक महला को गाउं में ही रोजगार मिलेगा और बैंकिंग क्रॉस्पॉंडेंट सकी की रूप में ही गाउं में अपनी सेवा दे पाएगी साथ ही लोगों को बैंकों तक जाने और बैंकों के सामान्यय काम काच को और समय को बचत करने में आप बहुत निर्ड़ाय औक हो में दूसरा हर पॉमें समधा सोचाले में भी घाओं की एक महिला को रोजगार देने के लिए भी कार्य उतस्तर पर प्रारम हुआ है यानि रोजगार सिरजन की दिसा में एक बड़ा कार्य इस छेटर में हुआ है लेकिन साथ ही हम लोगों ने एर कनेक्टिविटी को भी बहतर किया है आप सब जानते हैं एर कनेक्टिविटी में अय चलना यह और कार एक्रोस विए ऑद्या एक एरिफोर्ट के रूप में विक्सुथ होगा इसको बाद में एक हम लोग इंट्रेषनल एर्पोर्ट के रूप में डब्लप करेंगे जेवर एरप Кो पहले वहां पे केवल वहां पर एक विवस्ता थी कि वहां पर जो किवल दो वहां पर एरिस्टी बनेंगे लेकिन अब उससे बढ़ा करके च्छे तक बढ़िस्तार देने के कारियोशना के लिए धन्राशी की विवस्ता इस बजट में की गई है जेवर का हमारा एयरपोर्ट एसया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बने जा रहा है वहां पर विकास की उन अनंत संभामनाओं को आगे बढ़ाने को एक नई नया स्थान उसमें प्राप्त होगा चायवाग फिल्म सीटी के कारिक्रम को आगे बढ़ाने का हो फिल्म सीटी को वहां पर आगे बढ़ाने का हो वहां पर एक आईटी सीटी के रूप में उसे डेवलब करने के लिए भी एक नई कारे उसना के साथ हम लोगों ने वहाँ पे कारे प्रारम किया है हम लोगों के अलस्त के अलाबा प्रदेश के अंदर उसी नगर में इंटरनेशनल एरपोर्ट बन रहा है वारानासी और लखनों में इंटरनेशनल एरपोर्ट पर पहले से भारत सरकार कारे कर रही है लेकिन साथ-साथ प्रदेश के अंदर साहरनफूर, मेरट, अलीगड, मुरादाबाद, बरेली और आजमगड, चित्रकोर्ट, सोनभद्र ये सभी चेत्र भी एर कनेक्टिविटी से जुड़ेंगे और इसके लिए प्रदेश सरकार तेजी के साथ, जितनी तेजी के साथ उतर प्रदेश ने स्वेड में काम किया है देश के अंदर, अन्य राज्यों में इस प्रकार का कार्य इस दिसा में आगे नहीं बढ़ पाया है, लेकिन उतर प्रदेश ने तेजी के साथ इस शेत्र को आगे बढ़ाने का कारी किया है, प्रदेश के अंदर, पुलिस के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलब करने के लिए, उनके लिए अवस्तापना स्विधाओं के विकास के लिए एक बड़ा कार्य प्रदेश ने नाम पर हर पुलिस लाइन में, हर पुलिस ठाना में, और हर एक पुलिस चोकी में, यह उस्तापना जो सुविधाओं का विकास, आबासिय सुविधाओं का विकास, पुलिस के लिए क्या जा रहा है, इन सभी के साथ उनको जोड़ने का कारे हुआ है, इतने बड़े पैमान के मात्यम से हर एक करांतिकारी अस्तल पर हर एक सहीद अस्तली के पुनरुद्धार सुदर्ड़ी करण और सुंदरी करण की कारयोजना को भी प्रदेश सरकार ने अपने वजट का हिस्सा बनाया है प्रदेश में सर्विस सेक्टर की अनंत संभावनाएं और इसमें रोजगार की वी अनंत संभावनाएं आपने देखा होगा प्रयागराज कुम्ब आपके सामने है प्रयागराज कुम्ब के मात्यम से कैसे जहां पर महा कुम्ब के समय में क्यवल 12 करोड ही सर्धालू और प्रेटक आप आये थे थोड़ी सी विवस्ता प्रदेश सरकार ने की किया 24 करोड प्रयाटक और सर्धालू उसी प्रयागराज कुम्ब में वहां पर आए अयोध्या के दुनिया के अंदर एक नए टूरिस्ट स्पार्ट के रूप में डेबलप हुआ है जो फूटफाल है अगर आप देखेंगे अध्बुत है और बहुत उसको देखकर के वास प्योग करने के लिए हमें हमारे पास ब्यापक संभावनाई स्फिर्ड की और खासतोर पार इस जो रिलीचेस जो हमारे पास टूरिस्ट है या स्त्रधालू है उसके लिए अयोध्या है वाकासी है प्रयागराज है चित्रकूट है नेमिस है बिंदवासनी धाम है दयुपा सके और यहां पर आस्ता का भी संभान हो सके इसके विकास की एक कारियोजना तो हमने लिए है मुख्यमंत्री प्रेटन संवर्धन योजना के अंतरगत भी हमने प्रयाप्त धंडासी की विवस्ता की है कि प्रदेश के अंदर एको टूरिजम की जो संभावनाई है है इन सभ प्रदेश के अंदर इस पूर्य बजट में अनुसुची जाती के लिए भी जन जाती के लिए भी पिछडी जाती के लिए भी प्रयाप्त धंडासी विवस्ता उनके पुन्रुद्धार और उनके कल्याण के लिए सासन की योजनाओं को उन पहुंचाने के लिए प्रयाप्त धंदासी की विवस्ता की है लेकिन साथी साथ लखनों में एक जन्जातिय संग्राले की स्थापना हो सके इसके लिए भी सरकार ने विवस्ता इस बजट में यहां पर इस बजट में इसका भी प्रावधान किया है यानि अगर हम कहें कि यहा का स्रसमावैसी विकास को ध्यान में रदकर कर बनाए गया है मैं एक लोग कल्यानकारी विकासों नुमुक êtes कि विवस्त विजट के लिए अपने वित मंत्री सी सुरेश हन्ना जी को वित राज्य और समाज की प्रतेक तब्के के लिए बेहत्र विवस्ता की गई है पत्रकारों के लिए पहले हम विवस्ता कर चुके हैं आवास्य सुविधा मीडिया के लिए तो आवास्य सुविधा कीवी और स्वास्ते भीमा का हम पहले यह कवर दे चुके हैं व्यवस्ता देए आगे हो चुक पढ़ चुका है अब चुका हमारे अस्तर पर पहले हो चुकी बहतरीन विवस्ता उसमें की जा रही है बहतरीन विवस्ता होगी आप सब के सहयोग के लिए एक बार फिर से मैं बहुत बदाई देता हूँ अपनी सुबकामनाई देता हूँ और विश्वास व्यक्त करता हूँ के बज़र प्रदेश के समक्र विकास को और सरसमाविसी विकास को एक नहीं उचायों तक पहुंचाएगा बहुत बहुत धन्यवाद